हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम राकेश वर्मा और मेरे यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम फिर चर्चा करेंगे बाल विकास एवं शिक्षाशास्त्र के 50 महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर पर भाग पाँच के। बाल विकास एवं शिक्षाशास्त्र का दोस्तों ये भाग पाँच है, जिसमें मैं 50 महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर आपसे शेयर कर रहा हूँ, जो आने वाले एग्जाम शिक्षक वर्ग तीन के लिए महत्वपूर्ण है। तो चलिए देखिए, किसी विशिष्ट समय पर छात्रों में विचार विनिमय किस विधि में होता है? विचार गोष्ठी विधि में। अब अवधान विचार की किसी वस्तु को मस्तिष्क के सामने स्पष्ट रूप से उपस्थित करने की प्रक्रिया है। यह कथन कहा है रॉस ने। अधिगम प्रयास एवं भूल का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? थॉर्नडाइक ने। प्रेरणा होती है सकारात्मक और नकारात्मक। सीखने के सफल अनुभव अधिक सीखने की प्रेरणा देते हैं। यह कथन कहा है फ्रेंडसन ने। मैस्लो के अनुसार मूल आवश्यकताएं कितने प्रकार की होती हैं? पांच प्रकार की। अवधान को केंद्रित करने की आंतरिक दशा नहीं है तो वह है प्रकृति। प्रेरणा का स्रोत नहीं है चालक प्रेरक उद्दीपन। किस मनोवैज्ञानिक ने अपने अधिगम सिद्धांत में पुनर्बलन पर सबसे पहले बल दिया? तो वह थे स्किनर। अवधान होता है ज्ञानात्मक, क्रियात्मक, भावात्मक। पुरस्कार है बाह्य प्रेरणा। गेस्टा गेस्टाल्टवादियों ने अधिगम का कौन सा सिद्धांत दिया? अंतर्दृष्टि का सिद्धांत। किसके अभाव में प्रेरणा की प्रक्रिया प्रारंभ नहीं हो सकती? आवश्यकता के अभाव में। शुद्ध संवेदना मनोवैज्ञानिक कल्पना है, कथन है वार्ड का। सीखने की उपयुक्त प्रक्रिया है सरल से कठिन। गेस्टाल्टवादियों के अनुसार अंतर्दृष्टि को प्रभावित करती है बुद्धि, समस्या की रचना, प्रत्यक्षीकरण। कोलहर ने अपना अधिगम सिद्धांत प्रतिपादित करने के लिए प्रयोग किया सुल्ताना नामक चिंपांजी पर। जो बात पहले सीखी चुकी है, जो पहले जो पहले बात सीख चुके हैं उसे स्मरण रखना ही स्मृति है। यह कथन है वुडवर्थ का। छह बनमानुषों व केले का प्रयोग किया था कोलहर ने। मैस्लो के अनुसार व्यक्ति में बी प्रेरक कितने होते हैं? अठारह। सीखना विकास की प्रक्रिया है, कथन है वुडवर्थ का। बालकों के प्रयास की इच्छा जीवित रखिए, यह कथन है जेम्स का। थॉर्नडाइक का मुख्य नियम नहीं है आत्मीकरण का नियम। और थॉर्नडाइक ने अधिगम के कितने गौण नियम बताए हैं? पांच। सूझ वास्तविक स्थिति का आकस्मिक, निश्चित और तात्कालिक ज्ञान है, कथन है गुड का।
वुडवर्थ के अनुसार स्मृति के कितने अंग होते हैं? चार। प्रबलन सिद्धांत का प्रतिपादन किया था सी एल हल ने। छात्रों को अभिप्रेरणा प्रदान करने के लिए अपनाएंगे पुरुष पुस्तकार एवं दंड। मंद बुद्धि बालकों के लिए उपयोगी सिद्धांत है थॉर्नडाइक का सिद्धांत। विद्यार्थी को प्रेरित करने की विधि है प्रतिस्पर्धा, आत्मगौरव, दंड। थ्योरीज ऑफ लर्निंग नामक पुस्तक के लेखक हैं हिलगार्ड। अंतर्दृष्टि सिद्धांत से संबंधित है बर्दिमर, कोफका और कोहलर। अंतर्दृष्टि सिद्धांत संबंधित नहीं है थॉर्नडाइक से। थॉर्नडाइक के अधिगम के मुख्य नियम है प्रभाव का नियम, तत्पर तत्परता का नियम और अभ्यास का नियम। सीखने की प्रभावी विधि है स्वयं करके, निरीक्षण द्वारा और परीक्षण द्वारा। चिन्हों द्वारा सीखना सिद्धांत के प्रतिपादक हैं टॉलमैन। प्रिंसिपल ऑफ बिहेवियर नामक पुस्तक के लेखक हैं सी एल हल। अभिप्रेरणा उद्दीपन करती है क्रियाशीलता को। सीखना व्यवहार के परिणाम स्वरूप व्यवहार में कोई परिवर्तन है, कथन है गिलफोर्ड का। प्रेरणा शब्द का मनोवैज्ञानिक अर्थ है आंतरिक उत्तेजना। बुद्धि लब्धि, आईक्यू कहते हैं इसको शॉर्ट में, बुद्धि लब्धि ज्ञात करने का सूत्र है तो बुद्धि लब्धि का सूत्र है मानसिक आयु बटे वास्तविक आयु और उसमें सौ से गुणा इंटू हंड्रेड। बुद्धि ज्ञान अर्जन करने की क्षमता है, कथन है वुडरो विल्सन का। शैक्षिक पिछड़ेपन के कारणों का पता लगाने के लिए प्रयोग किया जाता है निदानात्मक परीक्षण। मानसिक आयु का प्रत्यय दिया था बिने साइमन ने। मनोविश्लेषणवाद के अनुसार अतृप्त असामाजिक इच्छाओं का संबंध है इदम से। बुद्धि परीक्षण की उपयोगिता है समस्याग्रस्त बालकों के सुधार में, सर्वोत्तम बालक के चुनाव में और भावी सफलता के ज्ञान में। बुद्धि कार्य करने की एक विधि है, यह कथन है वुडवर्थ का। भूल भुलैया टेस्ट है व्यक्तित्व क्रियात्मक परीक्षण का। प्रतिभावान छात्र की बुद्धि लब्धि होती है 140 से ऊपर। बिने के अनुसार बुद्धि में निहित है ज्ञान, आविष्कार, निर्देशन व आलोचना। बुद्धि के मात्रा सिद्धांत का प्रतिपादन किया था थॉर्नडाइक ने। तो दोस्तों ये थे 50 महत्वपूर्ण तथ्य बाल विकास और शिक्षा शास्त्र से। तो आशा करता हूँ आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.